क्या दोस्तों आपके बाल भी ड्राई हैं, फ्रिजी हैं, बहुत ज़्यादा रूखे हैं, बेजान हैं, इनको ठीक करने का कोई भी आपको सॉल्यूशन नहीं मिल रहा है? तो आज की वीडियो खास आपके लिए है। आज मैं आपको बताऊंगी कि कैसे आप घर में आसानी से अपने बालों को स्मूथ, shinier और स्ट्रेट कर सकते हो, वो भी नेचुरल चीज़ें इस्तेमाल करके। आज मैं आपको एक हेयर क्रीम बताऊंगी बनाना और उसमें हम इस्तेमाल करेंगे आलू का। आलू को इस्तेमाल कर सकते हैं अपने बालों पर hair mask बनाकर। तो आलू का hair mask आप कैसे बना सकते हो अपने बालों को खूबसूरत बनाने के लिए, तो वीडियो पूरी देखना। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ। तो आइए जल्दी से देखते हैं कि इसको आप कैसे बनाओगे और कैसे सही से लगाओगे। दोस्तों Hair mask बनाने के लिए आपको एक आलू लेना है, उसको अच्छे से वॉश कर लेना है। वॉश करने के बाद आप इसको पील कर लोगे, यानी इसका छिलका उतार दोगे। दोस्तों आलू एक मैजिकल ब्यूटी इंग्रेडिएंट है जो कि हमारे बालों के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। जब हम आलू को अपने scalp पे इस्तेमाल करते हैं तो ये हमारे scalp के pH लेवल को मेंटेन करता है, ठीक करता है और dandruff की प्रॉब्लम है, fungal infection की आपको प्रॉब्लम है, उसको भी ठीक करने में मदद करता है। इसके साथ साथ आलू में vitamins, minerals होते हैं जो हमारे रूखे सूखे बालों को shinier और हेल्दियर बनाने में इस्तेमाल करते हैं। जब हम इस आलू के Hair mask को इस्तेमाल करेंगे अपने बालों पर तो ये हमारे बालों में जो collagen होता है उसको रीस्टोर करता है, ठीक करता है, जिससे कि हमारे बालों की ग्रोथ भी बढ़ती है। क्योंकि collagen जो होता है बिल्डिंग ब्लॉक होता है हमारे बालों का, जो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है बालों की ग्रोथ को बढ़ाने के लिए। तो बालों को अगर आपको बढ़ाना है, चमकीला, खूबसूरत, स्मूथ बनाना है तो इसको ज़रूर बनाइए, इस्तेमाल करिए। तो आलू को छीलने के बाद कद्दूकस कर रही हूँ मैं, इस तरीके से आपको ग्रेट कर लेना है। इसके बाद आप इसे एक पैन में ट्रांसफ़र कर लो और फिर इसमें आप डालोगे 1.5 टी कप वाटर, यानी डेढ़ कप पानी इसमें डालेंगे और चम्मच से चला लेंगे। अभी ये रेमेडी तैयार नहीं हुई है, अभी आप आगे देखिए क्या होता है। अब इस पैन को आप फ्लेम पे रख दोगे, लो फ्लेम पे आपको इसको रखना है और चम्मच से चलाते रहना है। जब इसमें बॉइलिंग आने लगेगी तो आप देखोगे जो पानी इसमें हमने डाला है वो थिक होने लगा है, जैसा कि आप देख ही रहे हो। जब आपको भी लगने लगे कि आपने जो ये बॉइलिंग की है इतनी थिकनेस इसमें आ गई है, तो गैस को आप बंद कर देंगे और इस मिक्सचर को आप फैन के नीचे रख दीजिए ठंडा होने के लिए। थोड़ी देर बाद ये ठंडा हो जाएगा। ठंडा होने के बाद आप इसको मिक्सिंग जार में डाल के इसको पीस लो या फिर ब्लेंडर का इस्तेमाल कर सकते हो। तो मैं इसको पीस लेती हूँ पहले।
इसको पीसने के बाद अब आप क्या करोगे, एक बड़ा बोल ले लो और एक छलनी ले लो, या फिर आप कोई कपड़ा भी ले सकते हो जो बारीक हो, और इसको आपको छानना है जिससे कि कोई भी इसमें ऐसी जो चीज़ ना हो जो हमारे बालों में फंसे। तो इसको अच्छी तरीके से छान लेंगे। छानने के बाद जो ये ऊपर का रेसिड्यू बचेगा इसको आप फेंक दीजिए और जो नीचे आपका जेल सा निकल के आया है स्टिकी जेल, इसको इस्तेमाल करेंगे। इसमें अभी हम एक इंग्रेडिएंट और डालेंगे जो कि है कॉर्न स्टार्च या कॉर्न फ्लावर, जो आपको मार्केट में आसानी से मिल जाता है। इसको एक अलग कटोरी में आप लेंगे और डेढ़ चम्मच आप इसमें कॉर्न स्टार्च डालेंगे और थोड़ा सा पानी डाल के इसका एक मिक्सचर तैयार करेंगे। इस तरह से मिक्सचर तैयार हो जाएगा और फिर इस मिक्सचर को इसमें जो ये जेल निकल के आया है इसमें ऐड कर लेंगे। अब इसमें ऐड करने के बाद अच्छे से मिक्स कर लीजिए और फिर इसको दोबारा से एक पैन में आप डालिए और इसको बॉईल कर दीजिए। बस एक बॉइलिंग आनी है और ये बहुत ही अच्छा थिक क्रीमी एक पेस्ट बन जाएगा आपका, इस तरीके का जैसा आप देख रहे हो। और बस इसको ठंडा होने के लिए पंखे के नीचे रख दो थोड़ी देर। 10-15 मिनट बाद जब ये ठंडा हो जाएगा और ज़्यादा थिक हो जाएगा तो इसको आप एक बोल में अलग निकाल लीजिए। अभी इसमें एक इंग्रेडिएंट और ऐड करना है जो ज़रूरी है, वो है कोकोनट ऑयल। दो चम्मच कोकोनट ऑयल डालिए क्योंकि आपके रूखे बेजान बाल हैं, ऑयल डालना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो इसे आप डाल के अच्छे से मिक्स करेंगे और अब आपकी ये हेयर क्रीम जो नेचुरल चीज़ों से बनी है वो बन चुकी है। इसको इस्तेमाल करने का तरीका भी जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसको आप इस्तेमाल करोगे अपने साफ बालों पे, यानी शैम्पू करने के बाद जब आपके बाल सूख जाते हैं या फिर दूसरे दिन आप इस क्रीम को अप्लाई करेंगे, बालों की लेंथ पे, बालों की जड़ों में भी लगाएंगे और फिर अपने बालों को बांध लेंगे। बांधने के बाद आप इसको शावर कैप या पॉलीथीन बैग से ढक लेंगे जिससे कि ये सूखे नहीं। तो ढकने के बाद कम से कम इसे एक घंटा अपने बालों में आपको छोड़ना है। एक घंटा होने के बाद आपको अपने बालों को पहले पानी से धोना है, फिर कोई भी chemical free, sulphate free shampoo इस्तेमाल करना है और शैम्पू ऐसा इस्तेमाल करें जो ड्राई बालों के लिए हो। और इसको आप इस्तेमाल करिए कम से कम हफ्ते में एक बार। और जब आप रेगुलरली इसको अपने बालों में इस्तेमाल करने लगोगे तो कुछ ही दिन में देखोगे इसका रिज़ल्ट। वैसे तो पहली बार में इसका रिज़ल्ट मुझे बहुत अच्छा मिला है, इसीलिए मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो देर किस बात की है, इस नेचुरल क्रीम को बनाओ, इस्तेमाल करो और बालों को हेल्दी, स्ट्रॉन्ग और shinier बनाओ। आज की वीडियो अच्छी लग रही हो तो इसको लाइक करना, कमेंट करके बताना कैसी लगी और कौन-कौन इसको यूज़ करने वाला है जल्दी से कमेंट में लिख दो और शेयर करना नहीं भूलना इसे अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप और फेसबुक पे, और चैनल को कर लेना सब्सक्राइब जिससे कि आने वाली वीडियोस आप मिस ना कर सकें। तो मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.